Hello friends, knitting and crochet by Neenu में आपका वेलकम है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं पिंक कलर में एक पैटर्न। पिंक कलर में एक पैटर्न बनाएंगे जो कि जाली के बिना पैटर्न होगा और सिर्फ टू रो का पैटर्न होगा। दो सिलाई में ये हमारा पैटर्न बन के आएगा, जाली के बिना होगा और फंदे चाहिए इसके लिए हमें फोर के मल्टीपल। फोर के मल्टीपल हमने फंदे डाल लेने और तीन फंदे हम एक्स्ट्रा रखेंगे। जो तीन फंदे एक्स्ट्रा रखेंगे उसमें से एक फंदा आगे और दो हमारे पीछे होंगे। तो इस ये जो पैटर्न है सिर्फ टू रो का होगा। तो हम स्टार्ट करने जा रहे हैं पैटर्न की फर्स्ट रो। पैटर्न की फर्स्ट रो हम डालेंगे सीधी साइड से। तो ये पैटर्न ऐसा आप इसको किसी भी प्रोजेक्ट पे डाल सकते हो। तो फर्स्ट फंदे को हम करेंगे एस स्टिच, मीन्स के बिना बुने उतारिए, आप चाहे बुन लीजिए, वो आपकी अपनी मर्जी है। तो फिर स्टार्ट करते हैं हम ये पैटर्न डाला। फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ प्लीज़ कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए और उसे ऑल पर क्लिक कीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। तो ये रही पैटर्न की फर्स्ट रो। फर्स्ट फंदे को हम एस स्टिच की कर लेंगे, सेकंड फंदे को हम निट करेंगे उल्टा। इसके बाद धागे को पीछे करेंगे। धागे को पीछे करने के बाद हम जो अगले तीन फंदे हैं तीनों फंदों में सिलाई डालेंगे और बैक लूप से पीछे से तीनों फंदों को एक साथ बुनेंगे। तीनों फंदों को एक साथ बुनेंगे, मगर बुनेंगे हम पीछे से। ये देखिए कैसे, एक दो तीन फंदे लिए और पीछे से हमने तीनों का एक बनाया। तीनों फंदे हमारी सिलाई से नहीं उतारेंगे, अभी एक बल डालेंगे। फिर से उन्हीं तीन फंदों में सिलाई डालकर फिर से एक फंदा बना लेंगे। ये तीन में से हमारे तीन फंदे बन के आगे और तीनों को अब सिलाई से उतार देंगे। धागा आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, तीन फंदे लेंगे, तीनों का बैक लूप से एक फंदा बनाएंगे, सिलाई पे ही तीनों फंदे रहने देंगे, एक बल डाल लेंगे। एक बल डालने के बाद फिर इन तीनों फंदों को हम बैक लूप से बुन लेंगे। इन्हीं तीन फंदों को हम फिर से बुन रहे हैं और इनको अभी सिलाई पे रहने देंगे और बुनने के बाद हम तीनों फंदों को सिलाई से उतार देंगे। ये हमारा फोर फंदे का पैटर्न होगा। फिर से एक बार देखिए, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, तीन फंदों को इकट्ठा ही बैक लूप से तीनों, हमने एक फंदा निकाला तीनों में से, तीनों को सिलाई पे ही रहने दिया, एक बल डाला, फिर उन्हीं तीन फंदों से फिर से एक फंदा निकाला बैक लूप से, तीनों में हमारे तीन फंदे बन गए। अगला फंदा फिर उल्टा, फिर तीन फंदों में से हम ऐसे ही तीन फंदे बनाते चले जाएंगे। पैटर्न की सभी सीधी रो हमने ऐसे ही डालनी है। तो ये पैटर्न की फर्स्ट रो हम ऐसे कंप्लीट कर लेते हैं। तो आ जाते हैं पैटर्न की सेकंड रो पे। पैटर्न की हम सेकंड रो पे हैं और रॉन्ग साइड पे हैं। रॉन्ग साइड पे हम फर्स्ट फंदे को स्टिच करेंगे, दूसरे फंदे को सीधा बुनेंगे, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा।
धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा। ये हमारा फोर फंदों का पैटर्न हो गया। फिर से एक बार देखिए, धागे को पीछे करेंगे। ये जो हमने उल्टा फंदा बुना था सीधी साइड से, उसको हमने सीधा बुन लिया। ये जो हमने तीन फंदों में से तीन बनाए थे, इसमें से पहले फंदे को हम उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे करके दूसरे फंदे को हम सीधा बुनेंगे, फिर हमने इस फंदे को फिर से उल्टा बुन लेना। ये चार फंदों का हमारा पैटर्न कंप्लीट हो गया। तो पूरी रो उल्टी हमने ऐसे डाल देनी है, एक फंदा सीधा एक उल्टा। वैसे बेसिकली हमारी रो बन रही है एक सीधा एक उल्टा, एक सीधा और एक उल्टा। ऐसे करते हुए हमने पैटर्न की दूसरी सिलाई रॉन्ग साइड पे, उल्टी साइड पे ऐसे ही डाल लेनी है। यही दो सिलाइयों का हमारा पैटर्न है, इन्हीं दो रो को हम रिपीट करते चले जाएंगे। तो ये रो कंप्लीट करके हम देख लेते हैं हमारा पैटर्न बनने के बाद कुछ कैसा लगा। फिर से हमने पैटर्न को सीधी साइड से स्टार्ट कर देना है। ये देखिए, एक में से तीन फंदे बना लेंगे और धागा आगे करके एक फंदा उल्टा। फिर देखिए तीन फंदों को इकट्ठा ही बुनेंगे बैक लूप से। तीन का हम तीन फंदे बना रहे हैं, तीनों में से पहले एक बार बुन रहे हैं तीनों को, फिर एक बल डाल रहे हैं, फिर इन तीनों को फिर से ऐसे ही जब करते जाएंगे, यही टू रो जब बार बार हम रिपीट करते जाएंगे तो हमारे पैटर्न की लुक कुछ ऐसी आएगी। बिल्कुल इजी सा पैटर्न है, आसान पैटर्न है, बिगनर्स इसको इजीली ही बना सकते हैं। अगर आपने अभी अभी बुनना शुरू किया तो फिर ये पैटर्न आपके लिए है, तो बनाइए इस पैटर्न को। और जाली के बिना वाला पैटर्न है और स्ट्रेचेबल पैटर्न है और आप इसको किसी भी प्रोजेक्ट पे डाल सकते हो। तो फिर आपका बहुत बहुत शुक्रिया मेरी वीडियो देखने के लिए। फिर मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ, एक नए प्रोजेक्ट के साथ और एक नए पैटर्न के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखिए। अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक शेयर कमेंट करके बताइए। ये इसकी रॉन्ग साइड है, ये देखिए तो इसकी फ्रंट साइड है। बिल्कुल भी इसमें जाली नहीं है, बिल्कुल ही ये देखिए अलग सा पैटर्न हमारा बनके आया है।